गुल संकर भगवानी की जय हो आज डोकरी आपने पोता ने हावल होतो देख बड़ा आनन्द सो नरसी जी ने लेर मात्मा ने प्रणाम करे तो मात्मा तो बांडे गायो मंदिर में जार पाची बार जावे तो मात्मा तो है नी अचा कुछ संत मात्मा इस नरसी जी माहराज के चरित्र में कहते हैं कि नर्शी जी माराज ने हावल करण वास्ते स्वयम भोले वावा ही संत का रूप बना कर उनको वाणी देने के लिए कृष्ण नाम की भक्ती देने के लिए मातमा को रूप बना आया हा माराज आज दोनों दादी पोता भगवान को बजन करता तका गरी आवे और गर पर आकर दीरे दीरे नर्शी जी गाया चरावे जुना गड़ के जंगला में जावे दीरे दीरे अटीने टेम बीते समय होतो जावे नाराया और इधर क्या होता है दादी मन में विचार करे प्रभू नर्शी जी बड़ा होने लगा है और अब मेरे एक ही मन में इच्चा है कि प्रभू बस एको ब्याव बेजावे कई बेजावे देखो मनोरतों की तो कभी तरप्ती नहीं होती है मनोरतों की कभी समाप्ती नहीं होती है आज दादी मन में सोच रही कि अब हमारे पोतों बोलबाल आगियो पंदरा वरस को वेगयो अब कटे काची बीन नहीं मिल जावे तो राम जी मैं सोरी मरूं थाकुर जी के ठीक थाक चली जाओ दो जी यह मन में इच्छा रहे जाए तो भगवान की करपा से अच्छा भगवान के बरोसे जो कम छोड़ोगे उसको थाकुर जी पार्क लगा देते हैं जान देना हे अंदाता हे प्रभू आपके करपा में अब हमारे बीन नहीं आ आज भगवान दादी मन में सोच रहे एं महादेव तु इन हावल की दोर अब इन बीननी भी तुला तो भगवान की करपा से क्या होता है कि जो इच्छा करही मन माई प्रभू प्रसाथ कचो दुरल भेनाई भगवान से निवीदन की आए तो भगवान कहते है मेरे भरों से काम है जाओ काम हो जाएगा और इदर ठाकुर जी की करपा सुन नर्सी जी को ब्याव भी वे वे और ब्याव हो या बच्छे नर्सी जी महाराज जो बीननी है नर्सी जी महाराज की जो पत्नी को नाम है मनी क जोवा की नर्सी जी की जो भोज़ाई है उसको किनो कदी नहीं माने हैं क्योंकि जेटानी तो महराज थोड़ी कड़क सुभाओ की तो नारा बना नारा अब नर्सी जी के महराज के गर में बहिंदनी आ और अटीने दादी मन में विचार करें कि अंदाता थांकी कृपा सो भीननी तो आईगी और अब बस कई मन में इच्छा को ने एक बार बस लड़पड पोता ने देख लो पच्छे सोरी मरू तो भगवान इदर धीरे धीरे समय गुजरा और एक दिन क्या हुआ भगवान की करपा से नर्सी जी को कुछ समय बाद में दो पुत्र रतन की प्राप्ति होती है प्रेम से बोलो जाईशे क्रिश्णा एक पुत्र रतन होता है और दोसरा है एक कन्या बड़ो बेटो है जी को नाम है नर्सी जी के बड़ा बेटा को नाम शामलदास क्या नाम है जोड से बोलिए शामलदास नाम है और जो छोटी बेटी है विन को नाम है हरनन्दी भाई कई नाम है जोड से बोलो हरनन्दी भाई यह जो हरनन्दी भाई है यह आपने नानी भाई है द्यान देजो, क्यों? अच्छा इन नानी भाई कांगेवे? अच्छा आपने राजिस्तान ने जो देवरसा होई अटे तो लाल जी सा देवरसा के हाँ लाकिनी मारवाण में बावरसा के वे? बतलब एक शब्द होते हैं, अलग-लग लाल जी सादेवरसा तो गुजरात में जो छोटी हुए जावी ने या परिवार में जो छोटो हुए या डान में जो छोटी हुए उन्हें सब नानी भाई के वे कहीं के वे? जरा जोड से बोलिए नानी भाई अचा माहिरो की को वेरियो भरणो है नी भरणो प्रेम से बोलो जाए सिक्रिष्णा तो नानी भाई डान में छोटी है एनि वास्ते इन परिवार का सारा मिन कहीं के वे नानी भाई भाई और इन प्रकार नर्शी जी के दो फुत्रों होवे धिरे धिरे समय गुजरे और एक दिन कई होवे नारायन भगवान की करपासों ठाकुर जी ने याद करता करता जो दादी नर्शी जी के जीवन में खुब आश्रवाद देवे एक दिनवा भगवान के वेकुंट पदार जावे महराज नर्शी जी खुब दादी ने रोवे खुब याद करें कि दादी की करपा सो आज वानी मिली, दादी की करपा सो मंदिर में जाबो सीख्या, दीरे दीरे, अब अठीने नर्सी जी और नर्सी जी की जो बीननी और वां का छोरा छोरी, और अठीने बंशी दर्वा को भाई और वां की बीननी, अब गर में नर्सी जी काम करें खेती बाड़ी कर पाच अवे गायां चरावे लेकिन गायां के रकाली दो बगवान करें गोविंद करें और रहे राम जी का भजन करें शाम के समय गायां ले जावे 5 रभाजी आवे 2 भोज़ई की वर यह कई बात विदि तन गायां तो सुबह 5 में तो रामजी का बंजन करवे हैं रामजी माला घात में नर्शीजी नर्शी मृश्शच आध या जाते ही chutष ऑन back s को काम जाने राम जी किचिडिया राम जी को यह वाली गति है महाराज। फेर आगला दिन बचड़ा ले जाओता महाराज बचड़ा बचड़ा के घेला बरिया जाता पेर नर्शी जी फिर खालियात गर आईता तो भोजई केदी कामन करम का हं? कुछ कमाते नहीं हो. और उपर से जो घर में जो पशुदन है उसको भी घमा रहे हो, महाराज. कुछी काम की नहीं हो. बंशितर केवे मैं राजा जी केटे उकेदारी को काम करूँ मारे राजा जी केटे खुब जान बचान है आणि वास्ते थने सेड़ जी की मुनिम की दुकान पर लगा दो नर्सी जी को का थांकी ही चा राम जी को तन है तहचाओ जट लगो फिर नर्सी जी दुकान में जावे बजार में जावे सेड़ जी को हिसाब किताब करा chaîne अब सेड़ जी हिसाब किताब को चोका को काम देवे वे अत्रों लेंदेन अत्रों योँ इसाब नर्सी जी हां मनों तो पर लेंवे कि मुलेड़ो राम जी मुलेड़ो, कि ने देड़ो का राम जी ने देड़ो, कत्रो लेड़ो का राम जी मुलेड़ो, आकी मुनिम की जो काम है उसमें, लोकड भाई, खाता भाई के महीने राम जी को नाम बर देवे, यसाभ किताम में टोटल अमास्ट के तरो वीओ कर राम जी को नाम भीओ अत्रा राम जी का नाम लिदा एडो काम करे नर्शी जी जिसी गिस्ता तो कहने का मतलब नर्शी जी काम पर भी जावे लेकिन छेतों कि में है राम जी में तो वटूम भी वहाने नोगरी में निकाल देखा रवीया काम नहीं कर सकते आप तो राम जी का बजन करो तो गरी करो फिर नर्सी जी गरे आजावे और फिर भोज़ई का ताना सुने दो दो बेटा का बाप भी गया और घर में बेटा हो शरमानी चावे महाराज और एक दिन तो भोज़ई अत्री खोटी सुनावे अत्री कोटी सुनावे महाराज जो नर्सी जी के मन में चुब जावे नर्सी जी गरेगे या रोज रोज की कई बेजा हमारी नाराएन आज तो गर नहीं छोड़ दो और नर्सी जी बिना बताया ने तो बीननी ने क्योर ने छोरा छो पान निकल गया और जंगल में जाकर जब जुनागड के जंगलों में गया तो आप सब जानों हो जंगलां में कशा देवता जदा मिले अरे वह यह काकड जो आपके वहां काकड में ज्यादातर देवता कशा मिले के तो हनमान जी मीली जंगल के मीन और यहां मीली मादेव जी क्यों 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 क्य जो आनी वास्ते नर्सी जी जूई जंगल में गया और जंगल में जार देखे तो महादेव जी को एक मंदिर है बीच जंगल में महादेव जी का मंदिर है और महादेव जी की तपस्या करबा ला गया और महादेव जी की भक्ति करते हैं अच्छा एक बात और बता दू आपने नरसी जी केवल साथ दिवस तक जंगल में रिया साथ दिन महादेव जी की भक्ति की दी और साथ अब भक्ति का प्रताब है अब भक्ति केसे कर रहे है महादेव जी हमारे दिनिश्विया बड़ा सुंदर गाएंगे बड़े आनंद के साथ में महादेव जी की सेवा में ताली वजा कर बड़े वहाउ से गाई है मैं तो शीवियाओ जल से इसनान कराओ में तो शीवियाओ जल से इसनान कराओ मैं तो शीव को जयाओ, जल से असे नान कराओ मैं तो शीव को जयाओ, जल से असे नान कराओ मैं तो शीवर ही शीव को जाओं जल से असे दाने बराओं मैं तो चावले चंदने चड़ाओं मोरे आके ता तोरा लाओं मैं तो वावित दूरा लाओं मैं तो शीवगी मैं तो शीवगी शीव को त्याओं जली से इसना निकराओं में तो जीवे ही जीवे को हो गयाओं जली से इसना निकराओं जली से इसना निकराओं में तो जीवे की जीवे को हो गयाओं जली से इसना निकराओं में तो जीवे ही जीवे को जाओं जली से इसना निकराओं में जी सुहुरत द्यान लगाओं में दो सुहुरत द्यान लगाओं ले केला पत चड़ाओं मैं तो जली धारा बरिसाओं और अकड़ बाम मैं बमेगाओं मैं तो शिवगे शिववाद्याओं जली से इसना निकराओं मैं तो जीवई जीवे को हो गयाओं जली से इसना निकराओं क्या हो? क्या हो? प्रसन भाए सिविव राजा वरे मांगो सारू काजा अपर मावो सारू बाजा ओमको ओर कचुना चाएए श्रीराला, ओ जली से शिना निकराओं जल से शिनान कराओ। बोलो संकर भगवान की जैओं। जो लिंग है वो गिसनर भी महराज छोटो वेजावे। अत्रो हाताओं रगडे महराज। अत्रो जल सुषनान करावे कि महादेव जीने गिस गिसर महराज। हातों की किस्मत बदल देते हैं। ओ तब प्रसन बये शिव राजा। ओवर मांगो सारों काजा। महादेव जीवा शिवलिंग मुप्रकटवेर नर्सी जीने दर्सन देवरे नर्सी जी गणो। मान थारे कई छाईजे मान। सामने महादेव जीने पाकर नर्सी जी दन्य हो जावे और चरणों में लोट जावे महादा। साथ दिवस नर्सी जी ने भी मिलिया, साथ दिन आपने भी मिले, सच बदाओ। वार कितने होते हैं, जोड़ से बोलियो, साथ वार। साथ वार में भगवान प्रसन हो जाए, ऐसा काम करो। चुट्टी का समय मत देखो कि संडे कबार आए। भगवान के भजन साथ वार करो महारा है। इन प्रकार नर्सी जी भगवान का बोले वावा के चरणों में निविदन करे और के वे। और मोको और इक चुना चाहिए, मोहरादा क्रिष्ण मिलाई। बोले बाबा केरे मांग नर्सी। धन चावे तो धन देऊ। योवन चावे तो योवन देऊ। रूप चावे तो रूप देऊ। अजर अमर होनों चावे तो अजर अमर कर देऊ। जो चावे सो मांग। भगवान परिक्षा लेते हैं भगवान जब प्रकट हो जावे ना तो सोचते हैं देखो इसके मन में क्या है पहले तो इसको जानने की भगवान भोले ना सोच रहे हो सकता मन में यदि धन दोलत की चाहो तो यहीं से काम बन जाए नरसी जी से के रहे मांग तुझे जो चाहिए सो मांग जो इसा मौका पहर आता है बार बार इस संसार में यह नरसी आज तु दन्ये है तारे सामने मैं सुम महादेव उखड़ो हूं जो मांगोगे सो मिलेगा मेरे भोले के दरबार में मांग ले तारे छाणों जो मांग ले नर्सी जी के वे महादेव जी आपकी लिला भी मैं समझ गयो थे चाओ के मैं इं मृत्यू लोक में काम करोध लोब में पशो रेजो आणिवास से मने कदी तो गाड़ी मांग बागी केई रिया कदी योवन मांग बागी केई रिया आरे ये सब तो केवल भोतिक वस्तुएं हैं आध्यात्मिक वस्तुव तो वो है जो राम जी को नाम है नर्सी जी के वे प्रभू अच्छा मन जो छावसो देव आप मादेव जी के बिलकुल थने चो छावसो देव तो नर्सी जी के देवे प्रभू आपने जो समू ज़्यादा प्रिये चीज हो आपने जो समू ज़्यादा आच्छी लागे जो आपका रिदय में हो वाई चीज मने देव दो और मादेव जी मन में जाकर देखियो तो मन में तो राम जी पी चुड़ा मादेव जी क्यों रहे कि नरसी धन नरसी पुद्धी ती हा रही थे तो वर मंग्यों रहती भारी तो यो कही मांग ली दो जो मारे मन की चीज मारे मन में जो आरी और जो मुझे प्रिय है बोले बाबा को तो केवल राम नाम प्रिय है मंगल भावन अमंगल हारी और इसी चोपई को तुलसी दाजी ने दो बार लिका है ओमा सहित जही जब पत्रे पुरारी बोले बाबा में किसका चिंतन करते हैं सच बता ना जोड़ से बोलिए राम जी का नाम बोले बाबा क्योरे कि यह जगे जो अगर गोराने जो दिल में बिठा ले तो तो यह भी थनी देनी पड़ती है इटा बाबा यो तो ठीक रही हो कि मा देऊ जी मन में राम जी ने बिटा रही है बोले बाबा ख्योरे की मांगो जो इचाहे बोले बाबा बड़े प्रसन हो गए और नरसी जी केवल आगे अरे बाबा मुझे तो केवल एक ही चाहिए क्या अरे रादा जी का रास में बिहारी जी का रास में अरे माने बिले चालो भोला उस महारास में बिहारी जी का रास में माने बिले चालो भोला उस महारास में देखें जो जो भी हमारे साथ में बगवान के रास में चलना चाता है थाकूर जी के दरवार में कड़े होकर हादरी जरूर लगाए रादा जी का रास में पिहारी जी का रास में माने मिले चालो बोला उस महारास में रादा जी का रास में पिहारी जी का रास में माने मिले चालो बोला उस महारास में कर दो कर दो कर दो रादा जी का रास में, नंद लाला जी का रास में, मान बीले चालो नरसी कुस महारास में कर दो आकांगि कर दो कर दो kinda अंद सा फ्रीया वहमे कर दो बदाद बद्या कर दो कर दो कर दो अरी रादा जी का रास में भी हारी जी का रास में मान भी ले चालो भोड़ा उस महा रास में रादा जी का रास में भी हारी जी का रास में मान भी ले चालो भोड़ा उस महा रास में अर अच्छा बागवान के रास में क्या होता है बगवान की मुरली बजती है बगवान बोले वावा नर्सी जी का हाथ पकड़ा और सीदा ले गई कहाँ गोलोक धाम में यहां ठाकुर जी रास की लिलाव करते हैं सावरिया थारी बासुरी की तान प्यारी लागे सावरिया तारे बासुरी की तान प्यारी लागे सावरिया तारे बासुरी की तान प्यारी लागे इधर बोले बावा नर्सी जी को लेकर रास में चले गये कनाया से मुलाकात कराई और मुलाकात करने के बाद में भगवान की दिफ्य रास को प्रारम हो गया और आईए हम भी उस रास में गूपी भाव बनाकर भोले बावा के साथ में रास में प्रविश करते हैं अरे रादा नाचे कृष्ण नाचे नाचे गोपिजन मन मेरो बन गयो दिसकी पावन भृदवन नादा नाचे क्रिष्ण नाचे नाचे गोपिजन मन मेरो वन गयोरे सक्के पावन विन्दावन मन मेरो वन गयोरे सक्के पावन विन्दावन कर्वाओ नाचे पावन विन्दावन ओ राधा नाची क्रिष्णे नाचे नाचे गोपिजन मन मेरो तो बन गयसकी पावन भिंदावन मन मेरो तो बन गयसकी पावन भिंदावन ओ राधिके है ओ राधिके है ओ राधिके है ओ राधा नाचे खृष्ण नाचे नाचे गोपि जन ओ राधा नाचे खृष्ण नाचे नाचे गोपि जन ओ मन मिरोत वन गयोरी पावन व्रिंदवने ओ राधिके है ओ राधिके है ओ राधिके ओ राधिके आदिके, आदिके, ओ रादिके, आदिके, आदिके, तिरी आदिके अरिवो ओ चंदा नाचे तारा नाचे नाचे गोपिजन ओ मन्मिरो तुवन्गयोरी पावनि बिन्दावने मन्मिरो तुवन्गयोरी पावनि बिन्दावने मन्मिरो तुवन्गयोरी पावनि बिन्दावने रादे मेरी स्वामिनी मेरा दे को दाः रादे मेरी स्वामिनी मेरा दे रोडाः जनम जनम मोगी दीजियो लिन्दा मनि को वावन जनम जनम मोही दीजियो लिन्दावने रामा रामा मेरे तू जब तक गट में प्रौन रामा रामा मेरे तू जब तक गट में प्रौन तब उतो दीनितो यालिके बनके पड़ीगी कौन बनके पड़ीगी रामा बनके पड़ीगी कौन बनके परड़ेगी काम भुली रास विहारी सरकार की जेरवार चंद्रमा के प्रकाश में ये हमारा रास का उस्सव हता रहे हैं नरसी जी आप इस मशाल को पकड़ कर रखना आगे नरसी जी महारा जी मशाल ने पकड़ी रास को उस्सव प्रारम वियो राजा, रानी, रुकमनी, सभी गोपी काएं गोँ माताएं तुलिसी जी, गंगा, जमना, सूरच चंद्रमा सब रास में आनन्द लिदो अटिने रास ठाकुर जी रचारिया है और अटिने कई यो रास होता होता सुबह को समय होबा लाई हो तो अटिने नर्सी जी मारा जो मशाल हाथ में पकड़री की है भगवान की माया हुई और वा मशाल जलता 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 नर्सी जी को पुरो हाथ जलन लाई हो मारा पुरो हाथ जलन लाई हो मारा फिर भी नर्सी जी ने ठान लाई हो मारा, देखो नर्सी जी को तो बस भगवान की नजर से नजर मिला कर बस वो आनंद जो आ रहा है उसमें हाथ जल रहा पता ही नहीं हमारा बस भगवान को देख रहे है नर्सी जी आपने एटे केवे ने कि माला तो करमे पिरेर जिब पिरे मुगमाई बगवान का बजन करो दो गड़ी करो कता में आयों तिन गंटे बेटे हो पूरण बाव से कता में बेटो बगवान का लेकिन राम जी की माड़ा हाथ में ले लेवा लेकिन भेर भी थारी मारी बईया इन न हूँ कर दे वो आनन्द नहीं है नर्सी जी माराज को मोका मिला है बगवान की सेवा हात में लेने का और ठाकुर जी का दर्शन और बगवान की इस अवसर को छोड़ना नहीं चाहते हैं बगवान के राज का आनन्द ले रहे हाथ जल गया रादा राणी के ओर एक ठाकुर जी रास ही रचाओ तो अकन था का भगता की भी लाज बचाओ और भगवान के और कई बात वेगी वो देखो नयों नयों बगत आयो कोई नरसी मेहता जुना गडमो भोडानात ले रहाया अत्रों बोलों वूबी वांका ला रहा है का हाथ भी जड़ गयो तो ही पतो को ने और महाराज क्यों रहा हाथ को छुपाया और भगवान भूंक मारें अवा कर रहे अरे नरसी यो कई वेगे और गंगा जी निकेवरे कि थारों शीतल जल लारी पर हाथ धंडो करो रहे कोई ने कई केवे कोई ने कई आकम हाग मजगी मारा भगवान केवे मारा बगतां को अरे मने तकलिव हो जाओ हो तो चाली लेकि मारें भगतां कि एक प्रसेंट भी कोई पीड़ा होए जावे मैंने सेन को ने मारा भगवान थाकुर जी नरसी जी ने केवाला गया नरसी जी ते मने के देता तो भगवान केवाला गया प्रभू आपको आनंद दर्शन को और उम्हें भी रास को जिक लि के लिए आपको आनंद छोड़ रहा हाथ के पट्टी बंदो एड़ो कदी नहीं हो मारा भगवान क्यों रहे कि तुमारी परिक्षा में सपल वेग्यों मारा भगवान ने पिता में रहड़ाया तो नरसी जी का हाथ सुकुमल हो गया चंदन की तरह चमकने लगा मारा और नरसी जी भगवान के चरणामे प्रणाम की दौर प्रभू सामुरियोचेट के पवैल अग्योर नरसी अब दर्सन कर लीदा और आपने भगवान का यदि दर्सन हो जावे तो भगवान की कथा को भगवान की भकती को प्रचार करनो तो हे नरसी अब तुन्हें बोले नात की करपमों तो तू अटे आगियो लेकिन अब तुमको उन्हें मृत्यू लोक में जाना है मेरी कता का मेरी भक्ति का प्रचार करना है मारा नरसी जी क्यों रहे अंदाता अब तो ख़दी भी मृत्यू लोक में और मारी भोज़ाई के गर मैं मैं मर्याई नहीं जाओं अरे वटे जार कोई काड़ा हाप के बटको बटको बर्बो है माराज और मैं नहीं जाओं नम्रत्यू लोग में काम क्रोध लोब गणा है जिन प्रकार सुक देवजी माराज भागवत में आवे ने 12 वरस तक बिटुक लाड़ लड़ाई ये जूटा अरिस्ताना था ये अटे ही दे जाए माराज उपरे तो के वल आत्मा और परमात्मा का संब्द है प्रेम सो बोलो जैशी कृष्णा नर्सी जी क्यों म्रत्यू लोग में वो भी मारे जूना गड़ में मारे बोज़ाई का गर में नहीं जाण करनो और एक वादो है कि जद भी तूमने याद केरी या थारे महीने कदी भी तकलिप कोई वेजाए तो यो मारो सांवरा को वचन है कि मोह हारई काम चोड़ सू काम चोड़ चाहे मारा कत्रही मत्व पुरुन काम हो मैं सबने छोड़ थारे द्वार पर उबो रहु बार ये यो मारो वचन है आज वगवान नर्शी जी महाराज ने टोपी पेरावे गड़ा में तुलचा माला देवे राधा में ताल मजीरा देवे पगा में गुमुरु बांदे गुपी चंदन को लेव करे और सब प्रकार का बक्ति का जो भी प्रचार का जो समान है उसाब नर्शी जिने हैं और उसके बाद में जब विदा कर्वा लाइगा तो भागवान के वे नर्सी जी एक चीज और लेता जो जब अब क्यईर रेगी उन्धा ता उन्धा तो एक मैं था नियराग केदारों देऊं कई हैं राग केदारों यह राग केदारा ने जद भी तु करुण स्वबाव मों मने गाई में चाए हो कोस्चेटी हो चाए वेकुंड में हो धारे वास्ते दोड में उटे तुरंद प्रवाव मों आ जाओं और धारा सारा काज समाल ले हो यो राग केदारो राग केदारो कोई समान कोने नारेल कोने जो देनिया जावे राग एक प्रकार से गायन की कला है, गाबा की विद्या, यानि भगवान स्वयम, सरस्वती, नर्सी जी महराज ने प्रदान करे, और संत मात्मा कुछ संत मात्मा माहिरा में सुना वर केवे भी है कि यो राग जो केदारो है यो भगवान की बाशा में तो राग केदारो है लेकिन आपनी बाशा में यो प्राइवेट टेलीफोन नंबर है कि जद भी नर्सी जी डाइल केरी और भगवान दोड़ कर आ जाए महाराज प्रिम्स मोल जैसी कृष्णा राक के दारा देने के बाद में भगवान ने विदा किया आगे कता आती है नर्सी जी महाराज पुने मृत्यू लोग में आवे पिर भोजाई मृ राडवे के अतरा दन कटे पुरिया गया हाथ दन गया जो और नेमी पुरिया जाता अग गर परिवार में राड़ा हो बालागी नर्सी जी क्यों रखे भई अब इराड का गरम न रेड़ो कांकर राड कर बजन करने बढ़े और नर्सी जी क्यों रख भई इराडमू निम्टबा के लिए कई है कि आपनों परिवार लेर इर गरमू अलग हो जाओ और नर्सी जी आपनी बेटी नान की नानी बई ने और शामल नास ने लेर आपनी पत्नी मनिक गोरी ने लेर भईजही ने प्रणाम करें के भईजही कहतो मारी दादी मारा पर भोला नात की क्रिपा की दी और कहतो मारा पर क्रिपा की दी जो थारू लडियो जो मने रावजी मिल गयो और अगर थो नहीं लड़ती थो मने गाल्या नहीं खाड़ती तो मों का जंगला में जातो मों भी आचा देशी गी का हलवा जीमतो लेकिन थारा कठोर वचन सुनकर आज थारा असिरवाद में मने ठाकुर जी मिल गया और इन वास्ते भोज़ई ने खुब प्रणाम करें और नर्सी जी गरहूं बारे निकल जावे शाड़ा को टेम है उन्दाड़ा को टेम बीते नर्सी जी महराज जंगला में घूम रहा है मारो ठाकुर जी देखर है कि यो भगत तो कदी राकेदारों निगावे लेकिन भगवान के दियो रहे कि जद भी थारे विबदा आई थारे कई तकलिव बही में दोड़ आऊं तो भगवान के और यो वचन निबाबाव को काम दुनिया करें ने करें लेकिन मों सावरों ज वास्ते तयार कर दो अरे अनदन कमाबागी चिनताई मेट दो क्यों क्यों कि दान की के रही तो बजन चूटी आइडि वास्ते मारे भगतने तो वजल भजन पाति आया इनवास्ते 12 पीटी खाहे जित्रो अन और धन इकी हवेली में भंडार भर दो महराज कई बाद की कमी म अटे बगवान भगत के वास्ते रासन पाण्य को हिसाब किताब भगवान के करपा से नर्शी जी महाराज को अज़्डो अन और धन मुलुर्ड अन और धन मिलने के बाद में प्रभू की कृपा से मिला है तो उसको प्रसाद Estrebook करो हो ज्ञादा रूपियां मिल जाए तो उन्हें रूपियां की जान मत कर्च करो उसको प्रसाद की थोड़ो किलो मंदिर में दियो, थोड़ो गायां के लिए थोड़ी कटे, और थोड़ो अपने परिवार के लिए, थोड़ो आबावाली पीडी के लिए, लेकिन आज काल का मिनिक तो हाथ पीडी तक की चिंदा करें, अटे हाथ पीडी तै, सोझ करिया उटे माllanो सावरो तो शामल शाव को विवा हो जावे, शामल दास को विवा हो जावे, बिडिया सुंदर पतनी आवे, फेड़ उटे भी, राड़ वेवे, गर का भाईबंद केवे कि बरा तो हाती गोड़ा पे जानी चवे माराज, आगली छोरी वाड़ा ने कहे देवे कि नर्सी जी तो मोटो मनक कई ठाक होने, और भागवान बराज को समय आयो, गाउवाड़ा क्योरग भूंडी वेजा आई रहे, मनक बरा के बाला आगया, हाती गोड़ा लिक्या हारे, पेदल पेदल जारिया रहे, और विंटेम पे ठाकुर जी की करपामों, द्वार कामों बरातावे, और मारों स उन नानी बई को भी ब्याव कर देवे, अच्छा कन्या दान में जितना दान करो, उसको दान कहते हैं, उन्हें खर्चो निकेवे, आनि वास्तिन नर्सी जी सोचो रहे कि मारी बेटी के लिए जत्रों हो सके हैं, वत्रों, खूब दान करो, बरबर थाड़ा सोना की नर्सी जी महाराजदान में कन्यादान में अतलेवा में छोड़ देवे नानी भई को विवा कट वे वे कोई बताओ माईरो कटे बढ़नों अपने जुन्नागड में दुवारिका में अंजार नगर में बढ़ना है तो नर्सी जी नानी भई को समंद अंजार नगर का सेड जी जो जश्ट पुत्र का नाम है परस रामजी क्या नाम है और वही नानी भई का बींद बने मारा वाके साथ में संबंद करें अटीने कई वे जावे बगवान के किरपाउन नानी भई को ब्याव वे जावे थोड़ों समय गुजरे कता का द्यान देना नारायन कता में समय भी हो कता को विश्राम तक भी ले जाना है इस वास्ते जादा समय नहीं लेंगे आपका नर्सी जी मारा देरे देरे समय गुजरे अटने जो आपको पुत्र है शामल दास विवा के थोड़े अधना बाद में उकी मृत्यू हो जावे यानि नानी भई के कोई मां जायो भई नीरे परिवार में शोक्षा जावे लेकिन नर्सी जी तो भगवान का भक्त है वो शोचते हैं कि ये पुत्र बना है ये एक संबन्द है लेकिन आत्मा का कोई संबन्द नहीं है आहिँ वास्तिवा की पतनिन के वे कि बला हुवा छूटा जंजाल कई के वे Chadam Thank conhe sprkg बला हुआ हू इधर दीरे दीरे समय गुजरे और एक दिन कई वे नर्सी जी मारा आज गाओं में बजन करबा जावे पाच्छेवा की पत्नी जो मनिक गोरी है वो गाटी बिमार हो जावे बिमार हो जाने के बाद में भी नर्सी जीने के वे कि थे मारी हाता पुछबा के लिए गर में मत आजो थे भगवान का भजन की था तो भजन पूरा कर आजो गर में राम जी मारो रुकाडो है मारा आणी वास्ते पतनी भी होनी चाहिए तो एसी होनी चाहिए मारा जो सुशिला बनकर अपने पति सुदामा को कहां बेजे दुवारे का अधीश के मंदिर में बेजे आज गाल की तो बीन्दने महराज परणिया बजे ताकिज में कई फिलम लागरी कई वेरियों महरा संडे कदी आई इसकी समय देखते हैं और टाकिज में ले जावे मारा डिसकों में ले जावे लेकिन शांस्त्र कहता है पतनी वो ही भाग्यवती होती है वो ही धर्मात्मा होता है जिसकी पतनी आपने पतिने परमात्मा के चरणा में ले जावे आज मनिक गोरी केवे कि मैं बिमार वेज़ूं चाहिए कई भी वेज़ूं लेकिन थाकू नियम है कि शाम के समय रोज अलग अलग गड़ा में बजन करना उन नियमने मत छोड़ जो रोज भजन कर जो एक दिन नर्सी जी माराज भजन कर यहाँ और पाचों मनिक गोरी भी भगवान को चली गई माराज प्रेम सो बोलो जैशी कृष्णा इधर देरे देरे अब नरसी जी माराज अकेला हुई गया परिवार में कोई को ने है एक दिन कई वो नरसी जी के हवेली में कुछ संत मातमा आवे और संत मातमा पोंच ओड़ा हा और आता ही पहली नरसी जीन देखर क्यों है नरसी तेरे भाग्य में तो भगवान लिके है और तूं कई परिवार में उलजियो दोको इः हवेली नर मोम आयाने लेर बेटो दोको याद कर तारा पाचल पाचला जनम में तू सत्य व्रत सुवर्त नाम को राजा हो उके बाद में तू शेर बढ़ी हो और इन प्रकार जिद बाता कि दी तो नर्सी जी माराज को पुर्व जनम की कता याद आ गई और एक दम से रुम रुम भुलकित हो गया लहर उटी बेराग की करम बहे चक चोर विसे वासना सब मिटी भगेमों सब दोर लहर उटी बेराग की नर्सी जी क्यों रगयों कई परिवार में एक दम बेराग की हो गया सब कुछ छोड़ दिया और दीनों द्रव्य लुटाए भगवान बारापीटी खावे जत्रों अनोर धंडी दो हो उन्हें नर्सी जी कई की दो अरे दीनों द्रव्य लुटाए द्वादसमा सही माई देश देशांतर सम सुने हूंडी चाले ना नर्सी जी के नाम की हूंडी चालती नर्सी जी सेट हा सेटामों संपर कहो अटे हूंडी को मतलब अटे पैशा जमा करा दो और विटे मिलबा वाड़ाओं पैशा लेलो आज कल कही वे बेंग में पैशो जमा करावा और एटियम में उटे खाड़ ला इनके वे हूंडी तो नर्सी जी करोड़ पती आव इन टेम पे भगत लोग मागवे विटे रुख उदाना फ्यारा कार जाता क्योंकि जंगला में जावे तो डाकू लूट ले वे अटे जमा कराता नर्सी जी करने और नर्सी जी को नाम लेर दूसरी जगे जार वे भगतामू पैशा ले लेता इनके वे हूंडी अब दिरे दिरे हूंडी भी बंद होगी नर्सी जी माराज 12 पीडी खावे जित्रो अन और धन्न बारा मिना में खर्च कर देवे खूब कुवा बना देवे, खूब कन्या को बिवाव करा देवे, खूब कन्या दान करे, खूब धर्म ध्यान कर देवे अब तो केवल हवेली बजगी भाभी खंडर फंडर वेगी गर में मनक वेवे तो जाला साब करें नी वेवे तो उगे भी उदाया लागे तो अनर्सी जी तो बस बजन करें और गर में ग्यान दाजी मान दाजी धान द्यान दाजी और जत्रा भी गाउं का मोड्या संत है सागला उँ हवेले में आजावे रोज बगवान का बजन करे सामरी आतारा नाम हजार केसे लिखो कंकू पत्री कदी कई बजन कावे कदी कई करे महाराज गाउं का लोग बरा खेबाल आगे रहे एक टेम पे तो नाम हो अब रोड पे आगे हो महाराज इधर क्या हुआ जान देना दीरे दीरे समय गुजरे 20 बरस गुजर जावे 25 बरस गुजर जावे अटीने अंजार नगर में नानी भई के भी छोड़ी वे जावे छोड़ी भी इत्री वड़ी वे जावे के उनको भी ब्याव को समय आ जावे महाराज लेकिन नर्सी जी को परिवार से कोई इमतलब नहीं वो जानतँ ही ने कि मारे वेटी भी है क्योंकि राम जी के अलावा और किसी को नहीं मानते अटिने दीरे दीरे महाराज कन्या को विवार को समय हो जावे और एक टेम्प कई वे परिवार का रंगजी महाराज अंजार नगर में सारा बैवंद बेड़ावे और बैवंद बेड़ावेर कन्या के लगन पत्रिका लिखवा को मुरत कड़ावे और यही से नानिवै के माहरा का पद जो आपा गावा अटू नानिवै का माहरा का पद प्रारम होवे और अंजार नगर में कई बाता बने मेरे साथ में सभी गाये अरे नरसी जी रीडी करी रो नानी बाई नाम जी नरसी जी जी रीडी करी तो नानी बाई नाम ब्याही श्री रंग के गरा ने नगर अजर सुग राम राम जी ब्याही श्री रंग ने गरा नगर नाम सुगा जासु सुता के लगन रो सी रंग कियो उचाव जी जासु सुतारे लगन रो सी रंग लियो उचाव न्योतो सकल विरादरी ने नागर कुल रो भाव नाम जी ठोतो सकल विरादरी रो नागर कुल रो भाव माग कृष्ण भ्रगुसब्त नी ने कंकुं पत्र लिखायग जी बाई वंद बेडाव यारे जा जम दी विचाए प्रतमली को गण एशकों जे उनिजु नागड जाए जी प्रतमली को गण एशकों उनिजु नागड जाए ता पीछे सब जात में अरु सब जान पिछाणे राम जी पीछे साथ में अर जब जान पिछार बर्जल की वह पत्रिका गवने निजिनिज दा ता पंचमी की वह पत्रिका गवने निजिनिज दा देने लगे का शीद क्मु लेले सब को ना नरसी जीरी पर्थ का विंप्र को कल्या हाथ जोना गढ़ियती बेगते लेकन है जोसाथ राम जी जो ना गट यत बेग पे लेकर आई जो साथ अर भगत बचल प्रभो सारे सब काज जी भगत बचल प्रभो सारे सब काज नानी वैरा माहिरा रीता कुर जी नेलाज नानी वैरा माहिरा रीता कुर जी नेलाज वो सीता राम जी नेला, ये माराचार बुजा नेला, ओ जे जे नारायन हरी ओ जे जे नारायन हरी अटे सुनानी बई का मायरागा पद प्रारम हो वे नर्सी जीरी डीकरी, डीकरी केवे गुजरात में बेटी ने नर्सी जीरी डीकरी नानी बई को नाम ब्याई ही श्री रंग केगरा, नगर अंजारस उगराओ जासु सुता के लगन को, सुता माने पुत्री जासु माने नानी बई की जासु सुता के लगन को नानी वई की पुत्र के लगन के लिए शी रंग कियो उच्छाओ और न्योतो सकल बिराद रिने नागर कुल को भाओ प्रतम लिको गण इशको अच्छा पहली पत्र का आपा जो भी ब्याव की मांड़ा समो पहला की के लिका गणे जी माराज के तो प्रतम लिको गणे इशको पुनी जू नागर जाए उसके बाद में जो मोटो वेवे ने आपने परिवार में ब्याया में तो उ मोटा ब्याई के समो बाद में पत्र का उखे जावे तो गणे जी के बाद में पुनी जू नागर जाए ता पीचे सब जात में अरुजब जान पिचान भई नर्सी जी का पाचे आप सब हाँ नर्सी जी बड़ा ब्याई जी है नानी भई बड़ी बेटी है अनि वास्ते नर्सी जी महाराज की पत्रका लिखकर विप्र कोकल्या हाथ कोकलियाजी महाराज ने पकड़ा देवर केवे नानी कोकलियाजी महाराज इपत्र काने ले ते तुरंद प्रवामों जा जो और फटा पट पाच्व नूतों समाचार माने बता जो इन प्रकार कोकलियाजी महाराज की उमरे असी वरस की सोच बाला गया रहे बाई जदी नानी दीटो हो सके अब बुड़ाबा में भी होना को हार लिक्टो को आणिवास्ते फेर नर्सी जी के जामा बड़ो आनंद आए अब वानिया ठाक होने के नर्सी जी तो कंगाल वे गिया है को कोकल्याजी माराज के मैं जाओं सा मैं जाओं सा पत्रिका ले और बुड़ा आदमी औ कोकल्याजी माराज पत्र काहत में लिदी मन में सोच बाला गया रहे कि मनका की बाता तो वेगी लेकिन हो सके कई देनों लेडों भी वेवे तो बायाओं बत्तों कुण जाने आनी वास्ते अब कोकल्याजी माराज जो गर की शीरंग जी की पत्नियां हैं भोजायां हैं परि और जुई माहराज नानी भई की दादी हासु ने भी पतो लागियो रखे नर्सी जी के पत्र का और दादी हासु के वे रे नाराणिया ए नाराणिया अरे यो जात में आपाने कई भूंडी लगावन वास्ते ये पत्र का लिखी रहे ये कोकले जी माहरा जो भूड़ा वे गया याने पतो कोनी के नर्सी जी कंगाल वे गया अरे वो मोडियो है मोडियो माहरा आणी वास्ते ये पत्र का ने का लिखी थे लोग नर्सी जी को नाम काट दो तो नाराणियों के वे रे किवे कंगाल वे गया रूपिया मू कंगाल व आपने गुजरात में सूरत मुंबरादा आई और बड़ी पार्टी आई बड़ी पार्टी आई इसके बीच में आई वास्ते अत्रो सामान लिको माहिरा में अत्रो सामान लिको कि वो मौड़ी दूसरी पत्रिका लिख रहे हैं पत्रिका को याज रखना क्योंकि